हाई दोस्तो जिकेटी टेक्म वर्ड में आप सभी लोगों का बहूत-बहुत स्वागत है दोस्तो आज का जो वीडियो रहने वाला है वो Instagram के उपर होने वाला है दोस्तो अगर आप भी एक Instagram यूजर हैं तो ये वीडियो आप सभी लोग के लिए बहुत ही जादा helpful हो सकता है दोस्तो जब से TikTok बंद हुआ है Instagram ने short video का एक नया option ला दिया है जिससे हम अपने जो भी short video रहते हैं वो हम उस पर उस option पर upload कर देते हैं दोस्तो आप मेंसे बहुत सारे लोगों ने देखा होगा कि आजकर लोग अपने फोटो के साथ अलग-अलग music लगाते हैं और उसे send करते हैं दोस्तो जब मैंने अपना फोटो लगाने की कोशिश की तो मुझे ये option ही नहीं आई ये music का option ही नहीं मिल रहा था मुझे तो इस problem को कैसे solve किया जाया आज मैं इस वीडियो में आप सब लोग को बताने वाला हूँ तो दोस्तो इस वीडियो को आप थोड़ा सा भी skip मत कीजिएगा वरना आपको ये जो trick बताने वाला हो ना वो आपको बिलकुल भी नहीं समझेगा तो दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आप से एक request है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को like और subscribe नहीं किया है तो जल्दी से like और subscribe कर दीजिए bell icon को जरूर से दबाएए इससे हो गए है कि हमारे जो भी latest वीडियो अपलोड होते हैं उसका notification आप सभी लोग को देखने को मिल जाएगा नमस्ते दोस्तो मेरा नाम प्रवीन है और जिकेरी टेक्नो वर्ड में आप समी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो सबसे पहले आपको अपने Instagram पे चले जाना है और सबसे पहले चेक करना है कि आपके Instagram में Music का option enable हुआ है या नहीं Music का option मिल भी रहा है या नहीं तो सबसे पहले कैसे हम चेक करेंगे तो सबसे पहले आपको your story दिख रहा होगा अपने story के उपर click करके एक photo choose कर लेते हैं तो चलिए हम यहां से एक photo ले लेते हैं कोई भी एक photo हम ले लेते हैं माल लीजिए हमने यह वाला एक photo ले लिया है जैसे आप कोई भी photo choose करों यहां उपर आपको अलग अलग options देखने को मिल रहा होगे तो यहां पर आप इस option पर जैसे ही click करेंगे तो यहां पर अलग-अलग options देखने को मिल जाने से location हो गया, mention हो गया, उसी में ही देखिया हमें music को option देखने मिल रहा है, दोस्तों वीडियो वनाने से पहले हमें music को option नहीं मिल रहा था, तो हमने ये trick यूज किया, तब जाके हमें music को option enable हुआ है हमारे instagram में, अगर आपका भी नहीं होता ह तो simply आपको करना क्या है, इस page का screenshot ले लेना है, तो चलिए हम भी यहाँ पर एक screenshot ले लेते हैं, तो हमने यहाँ पर screenshot ले लिया है, अब आपको चलना है, back कर लेना है, जैसे आप back करेंगे, अपने profile में आ जाएंगे, तो यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं, आपका जो profile ह तो उसके उपर click करना है, जहाँ पर आपका photo आता होगा, अब आप आगे हैं, अपने profile में, तो उपर आपको दिख रहा होगा, तीन dot, उस dot के उपर आपको click कर देना है, जैसे ही click करेंगे, तो यहाँ पर आपको अलग-अलग options देखने को मिल रहा होगा, तो यहाँ सबसे नीचे आपको setting का option देखने को मिल रहा है, तो आपको simply setting के उपर click कर देना है, जैसे ही आप setting के उपर click करेंगे, तो आपको धेर सारे options देखने को मिल जाएंगे, तो आपको जाना है help, यहाँ नीचे आप देख सकते help का option मिल रहा होगा, तो उसके उपर आपको click कर देना है क्लिक करने के बाद फिर से आपको 3 option मिल जाएगा तो जो first option दिख रहा है report a problem उसके उपर आपको क्लिक कर लेना है यहाँ पर जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो again फिर से यहाँ पर आपको 3 option मिल जाएगा तो जो last option है report a problem उसके उपर आपको क्लिक कर लेना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं gallery और take screenshot तो हमें gallery से चलना क्योंकि हमने screenshot already निकाल रखा है तो हम चलते हैं gallery में और gallery से जो हमने screenshot निकाला था उसी screenshot को यहाँ पर upload कर देंगे और यहाँ पर उपर लिखना है जहाँ पर दिख रहा है आपको what went wrong तो यहाँ पर आपको अपना problem लिखना है तो आपको क्या लिखना है वो हमने अपने description में दे रखा है और वहाँ से भी जाके आप उसे copy करके यहाँ paste कर सकते हो तो यहाँ पर हमने लिखा है please enable my instagram music option please check your system thanks और अब आपको कर देना है submit यहाँ मेरा already हो चुका है तो अब मैं submit option पर नहीं click क्योंकि already मेरे instagram पर music का system enable हो चुका है तो जैसे आप submit के उपर click करेंगे तो यह जो problem है जो भी जो यह आपका screenshot और आपने जो भी लिखा है वो instagram के पास submit हो जाएगा एक या दो घंटे बाद आपकी instagram में music system जो music option है वो enable कर दिया जाएगा तो दोस्तों इस तरह से आप अपन अगर आपके instagram में music option नहीं आ रहा है तो यह trick से आप अपने music को enable कर सकते हो तो दोस्तों मैं उमीद करता हूँ कि आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को जादा से जादा share कीजिए like कीजिए और subscribe करना तो बिलकुल मत भूलिए